तीन साल से जादा वक्स से प्रधार मंत्री का पत्स संभाल रहे नरेंद्र मोदी में लोगों का भरोसा अभी बरकरार है उनकी लोगप्यता का ग्राफ और उपर उठ कया है एक सर्वे के मुताबिक 88 प्रतशर जनता की पसंद पीम मोदी है जबकि राहूल गांधी 58 फीजदी लोगों की पसंद है इस सर्वे की दूसरी खास पाते जानने करिए इस रिपोर्ट पर नज़र दाले देश के प्रधान मंत्री का स्वागत कुछ इस तरह से करती है देश की जनता आम भाशा में आम लोगों के हित्की बात करना प्रोटकॉल तोड़कर लोगों के बीच बहुत जाना मन की बात में सीधे जनता से संबाद करना ऐसी कई बाते हैं जो नरेंद्र मोदी को लोगों का फेवरिट बना देती है मोदी के लिए लोगों का जुनून हमने सर्वो पर देखा रालियों में देखा यहां तक कि उनकी विदेश यात्राओं में भी खोब देखा है अब एक सर्वे से भी साफ हो गया है कि पॉपिलारिटी के मामले में कोई और नेता मोदी के आसपास भी नहीं है और ये लोग प्रेता लगातार बढ़ती जा रही है अमेरिका की P.E.W. Research Center के 2017 के सर्वे के मुताबिक 88 प्रतिशत भारतियों की पसंद है नरेंद्र मोदी यानि 700 करोड की आबादी में 88 प्रतिशत लोगों ने मोदी पर भरोसा चताया है P.E.W. का ये सर्वे इस सार 21 फरवरी से 10 मार्च के बीच किया गया है Research के मुताबिक 2014 में मोदी के सर्वे में आने के बाद से देश के पॉजिटिव रवये में दो गुना इजाफा हुआ है इसकी बड़ी वज़ा है मोदी का देश की आर्थिक व्यवस्था में लोगों का फरोसा पैदा करना बीते तीन सालों में एकनॉमे ग्रोथ में तीन गुना इजाफा हुआ है हर 10 में से 8 यानी 80 प्रतिशत लोग मानते हैं कि आज देश के आर्थिक स्थिती अच्छी है 70 प्रतिशत भारती अदेश की मौदूदा स्थिती से संतुष्ट है धक्षन में आंद्रप्रदेश, करनाटक, तामिलाडू, तेलंगाना और पश्चिम में महाराष्ट, गुजरात और 36 गड़ में 90 प्रतिशत लोगों की पसंद है मोदी वहीं उत्तर और पूर्वी भारत के बिहार, जारकन, उरिसा, वेस्ट बिंगॉल, दिल्ली, हर्याना, मद्रप्रदेश, पंजाब, राजिस्थान और उत्तर प्रदेश में 80 प्रतिशत लोग मोदी को पसंद करते हैं अंक्रों से साफ है कि लोग ना सिर्फ मोदी की नीतियों को पसंद कर रहे हैं, बलकि उनके फैसलों पर पूरा भरोसा भी जता रहे हैं 2014 में बीजेपी ने पूर्ण बहुमत से चुनाव जीत कर ये फाबित कर दिया था कि देश बदलाब चाता है मोदी सरकार में अर्थ व्यवस्ता के सुधार के लिए नोटबंदी और जीस्टी लागू करड़े जैसे एहन फैसली लिये गए अगर पिछले तीन सालों के ट्रेंट को देखें तो साफ पता चलता है कि फैसलों के बाद आए परिणामों से लोग संतुष्ट है 2015 में जहां 87 प्रतिशत लोग मोदी को पसंद करते थे वहीं 2016 में ये आकड़ा घटकर 81 फिसदी हो गया था लेकिन साल भर बाद यानी 2017 में फिर 88 प्रतिशत लोगों ने मोदी को ही अपना फेवरेट बताया मोदी चहां लोगों में लगातार पॉपिलर होते जा रहे हैं वहीं उनके राजनीतिक विरोधी उनसे उतना ही पीछे चूट गए हैं आज मोदी की लोग प्रियता के सामने सब छोटे होते जा रहे हैं PEW की रिसर्च के मुताबिक मोदी कॉंग्रिस महासेचे वराहूल गांदी से पॉपिलारिटी के मामले में 30% आगे हैं और लोगों की अपेक्षाओं पे खरा उतर कर मोदी ये साबित कर रहे हैं कि वही हैं भारतिय राजनीती के महनायक